नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel DC geography classes में। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचती रहे। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं हम लोग। और आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड टीजीटी 2016 में जो वैकेंसी आई थी उसमें जो प्रश्न पूछे गए हैं Geography से संबंधित, उन प्रश्नों को हम लोग देख रहे हैं। और हम लोगों ने अभी तक छः सेशंस में 90 क्वेश्चंस को कवर कर लिया है। एक सेशन में 15 क्वेश्चंस हम लोग कवर कर रहे हैं। तो इस प्रकार हम लोगों ने अभी तक छः सेशंस को किया है और छः सेशंस में हम लोग 90 क्वेश्चंस तक कर लिए हैं। आज सातवां सेशन है और सातवां सेशन में हम लोग आज 91 से लेके 105 क्वेश्चंस तक डिस्कस करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि झारखंड टीजीटी जो Geography में एग्ज़ाम हुआ था Geography का, उसमें किस लेवल के प्रश्न पूछे गए हैं। क्योंकि जब तक आप किसी भी परीक्षा के एग्ज़ाम पैटर्न को, उसके previous year questions को समझेंगे नहीं, तब तक ये अनुमान लगा पाना बहुत मुश्किल हो जाता है कि आखिर जो आने वाला एग्ज़ाम है उस एग्ज़ाम में क्वेश्चंस के लेवल किस प्रकार के होंगे। तो आने वाले एग्ज़ाम में क्वेश्चंस के लेवल को समझने के लिए आपको previous year questions को समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो उसी कड़ी में आज हम लोग आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं आज का सेशन, जिसमें हम लोग बात करेंगे आज के पंद्रह क्वेश्चंस को। उसमें से आज का जो पहला प्रश्न है वो है आपके स्क्रीन के सामने। प्रश्न को पढ़िएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस फैक्ट बेसिस पे अब मिलेंगे आपको। पूछा गया है इसमें, निम्न में से कौन सा भारत का सबसे पहला धातु इस्पात संयंत्र है? ठीक है, क्वेश्चंस को समझिएगा। ऑप्शन है आपके सामने A Indian Iron and Steel Company, option B है Tata Iron and Steel Company, option C है Visvesvaraya Iron and Steel Limited, option D है Jindal Steel and Power Limited. क्या होगा करेक्ट आंसर? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, Tata Iron and Steel Company. ठीक है, Tata Iron and Steel Company ये भारत का सबसे पहला धातु इस्पात संयंत्र है। ठीक है, इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1907 ईस्वी में। कब? 1907 ईस्वी में की गई थी। कहाँ पे? जमशेदपुर में। ठीक है, एक यहाँ नदी है, शायद खरकई नदी है, उसी के किनारे स्थित है जमशेदपुर, जो इस्पात नगर है वो। और जमशेद जी टाटा के द्वारा ही इसकी स्थापना की गई थी सबसे पहले 1907 ईस्वी में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किस राज्य में क्वेश्चन है, किस राज्य में बोकारो इस्पात संयंत्र स्थित है? ऑप्शन ए है आपके सामने झारखंड, ऑप्शन बी है छत्तीसगढ़, सी है गुजरात और डी है पश्चिम बंगाल। तो आपको पता होगा कि बोकारो एक झारखंड का जिला भी है और बोकारो जिला में ही बोकारो इस्पात संयंत्र का स्थापना किया गया है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर ए झारखंड। ठीक है, जो बोकारो इस्पात संयंत्र है वो झारखंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, किस वर्ष किस वर्ष भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना की गई थी? ऑप्शन ए है आपके सामने 1955, बी है 1965, सी है 1975 और डी है 1985। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1955। तो जो भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना 1955 में हुई थी। अब आपको एक कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि जो भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी वो किस देश के सहयोग से की गई थी। ठीक है, तो ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2013-14, ठीक है, 2013-14 के प्रति व्यक्ति इस्पात खपत और लौह अयस्क तथा इस्पात के आयात के विवरण के अनुसार इस्पात के प्रति व्यक्ति खपत क्या थी? यानी आयरन का जो पर पर्सन यानी प्रति व्यक्ति जो खपत है उसके बारे में पूछा गया है। एक सौ उनसठ के जी प्रति व्यक्ति, एक सौ उनतीस के जी प्रति व्यक्ति, नवासी के जी प्रति व्यक्ति या उनसठ के जी प्रति व्यक्ति। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, एक सौ उनसठ के जी प्रति व्यक्ति। हालांकि एग्जैक्ट अगर आप देखेंगे तो ये है एक सौ तिरसठ के जी प्रति व्यक्ति, ठीक है, एक सौ तिरसठ के जी। लेकिन चूंकि ऑप्शन में एक सौ तिरसठ के जी नहीं है तो इसके नियरेस्ट जो होगा उसी को आपको करना है। ठीक है, तो ये एक सौ तिरसठ के जी प्रति व्यक्ति इस्पात का प्रति व्यक्ति खपत था दो हज़ार तेरह चौदह में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, किस देश में सॉरी किस देश ने बोकारो और भिलाई इस्पात संयंत्र को स्थापित करने में सहयोग दिया है? अभी चूंकि हम इससे पहले भी एक क्वेश्चन देख चुके हैं, ठीक है। अब ऑप्शन ए है आपके सामने जर्मनी, बी है जापान, सी है सोवियत संघ, डी है फ्रांस। तो जो बोकारो थर्मल पावर प्लांट है और भिलाई पावर प्लांट है, इसका जो स्टैब्लिशमेंट हुआ, स्थापना हुआ, वो किस देश के सहयोग से किया गया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सोवियत संघ, रूस के द्वारा इसकी स्थापना में मदद की गई थी। ठीक है, जो भिलाई और बोकारो पावर प्लांट है ये सोवियत संघ के सहायता से इसकी स्थापना की गई है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, भारत में स्पॉन्ज आयरन मुख्य रूप से उत्पादन की किस विधि द्वारा उत्पादित की जाती है? अब काफ़ी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस हैं, ठीक है, जब तक इसको आप पढ़ेंगे नहीं तब तक इसके सही आंसर को आप नहीं कर सकते। तो पूछ रहा है स्पॉन्ज आयरन का जो उत्पादन किया जाता है उसका विधि पूछा है, यानी किस विधि के आधार पर या किसके आधार पर स्पॉन्ज आयरन का प्रोडक्शन किया जाता है। ऑप्शन ए है कोयला आधारित, बी है गैस आधारित, सी है डीजल आधारित और डी है जल आधारित। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। जो स्पॉन्ज आयरन का उत्पादन किया जाता है वो कोयला आधारित है, यानी कोयला के द्वारा ही स्पॉन्ज आयरन का निर्माण किया जाता है, इसको गलाया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन ए है 1330 मीटर, बी है 1370 मीटर, सी है 1350 मीटर और डी है 1365 मीटर। अब आपको बताना है कि सतपुड़ा जो पर्वत है इसकी सबसे ऊंची चोटी आखिर है कौन, ठीक है। तो सतपुड़ा की सबसे ऊंची चोटी जो है उसके बारे में आपको बताना है कि आखिर कौन है। आपको यहाँ नर्मदा नदी का प्रवाह क्षेत्र देखने को मिल जाएगा और नर्मदा नदी के दक्षिण में आपको यहाँ सतपुड़ा रेंज देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और उत्तर में आपको विंध्यन रेंज मिलेगा देखने को, ठीक है। तो सतपुड़ा जो है इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है वो है आपका धूपगढ़, ठीक है। कौन सी है? धूपगढ़ पर्वत, जो कि मैकाल पर्वत का एक भाग है धूपगढ़। और धूपगढ़ पर्वत की जो सॉरी जो मैकाल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है और यही सतपुड़ा रेंज की भी सबसे ऊंची चोटी है जो कि 1350 मीटर है, ठीक है। तो correct answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय की काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अब देखिए, सबसे पहला पूछ रहा है हिमालय की। अब हिमालय में भी काराकोरम श्रृंखला का जो काराकोरम रेंज है उसका सबसे ऊंची चोटी पूछ रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन है किलिमंजारो, अन्नपूर्णा, नंगा पर्वत या केटू। तो किलिमंजारो तो चूंकि भारत में है भी नहीं तो इसको तो ये खत्म हो गया। अब आपके पास बचा है अन्नपूर्णा, नंगा पर्वत और माउंट केटू। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है माउंट केटू। जो हिमालय में काराकोरम श्रेणी है इसकी सबसे ऊंची चोटी है केटू, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन है? अब पूछ रहा है क्वेश्चन प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी, तो ऑप्शन ए है कैलाश चोटी, अनाईमुडी चोटी, अन्नपूर्णा चोटी और खंडेश चोटी। तो जो प्रायद्वीपीय पठार की सबसे ऊंची चोटी है वो है अनाईमुडी। ठीक है, कौन है? अनाईमुडी। तो correct answer option number B हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत में सबसे पूर्व में अवस्थित है? अगर आप भारत का जो मैप देखेंगे, ठीक है, तो भारत के मैप में इन सब का जो क्रम है वो पूछा है। तो नीलगिरी पर्वत आपको पूछा है, सतमाला पूछा है, मैकाल पूछा है और महादेव पूछा है। ठीक है, और सबसे पूरब में जब आप एटलस में देखेंगे तो इसका correct answer option number C हो जाएगा, मैकाल श्रेणी। ठीक है, सबसे पूरब में यहाँ आपको देखने को मिलेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक भौगोलिक हिस्सा कौन है? यानी अगर फिजिकल डिवीजन हम इंडिया का करते हैं तो उसमें से पूछ रहा है सबसे बड़ा जो भौगोलिक क्षेत्र है वो कौन सा है? प्रायद्वीपीय पठारी भाग है कि मरुस्थलीय क्षेत्र है कि मैदानी क्षेत्र है कि पर्वतीय क्षेत्र है? तो पूरे भारत में जो पठारी क्षेत्र का विस्तार है इसी का विस्तार सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, जो सतपुड़ा रेंज है वहाँ से आपको एकदम साउथ तक ये पूरा छोटा नागपुर प्लेट्यू ये सारा रीजन आपको मिल जाएगा पठारी क्षेत्र के रूप में। तो जो प्रायद्वीपीय पठारी भाग है इसी का विस्तार सबसे ज़्यादा है, जो कि ऑलमोस्ट 43% एरिया को कवर किए हुए इंडिया का। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फांगपुई जिसे नीला पर्वत भी कहते हैं निम्न में से किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है? ठीक है, तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है और कई एग्जामों में पूछा गया है। फांगपुई जिसको हम लोग नीला पर्वत यानी ब्लू माउंटेन के नाम से जाना जाता है, ठीक है, जो आसाम में है। तो इसका ऑप्शन है Vindhya range, Satpura range, Purvanchal range और अरावली रेंज। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है Purvanchal range. Okay, option number C. Next question देखते हैं, निम्न में से भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ठीक है, ऑप्शन है साल्टोरो कांगरी, कामेट, कंचनजंगा और नंदा देवी। तो जो भारत में स्थित है जो सबसे ऊंची चोटी है वो है कंचनजंगा। ठीक है, जो कि सिक्किम में है, आपको ध्यान रखना है। और इसकी ऊंचाई को भी आपको ध्यान रखना है, कभी-कभी इसकी ऊंचाई भी पूछ ली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से भारत की सबसे बड़ी नदी द्वीप कौन सी है? ठीक है, मिनिकॉय, कटचल, पंबन या माजुली। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, माजुली द्वीप है। ठीक है, माजुली द्वीप ये जो आपका पूर्वांचल की पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, तो ये ब्रह्मपुत्र नदी जब प्रवेश करती है अरुणाचल से होते हुए, तो जब असम में ये मिलती है, आती है, प्रवेश करती है असम में, तो असम में ही एक द्वीप का निर्माण करती है। और ये जो द्वीप है, इस द्वीप के इस तरफ से नदी प्रवाहित हो जाती है और इस तरफ से बीच का जो एरिया है यही द्वीप के रूप में है, और इसी द्वीप को माजुली द्वीप के नाम से जाना जाता है। और अभी शायद 2016 या 2017 में हाल ही में इसे माजुली द्वीप को एक जिला घोषित कर दिया गया है, ठीक है, असम का। तो ये ध्यान रखिएगा, कंफर्म नहीं है 2016 है या 17 है, लेकिन इसे एक डिस्ट्रिक्ट घोषित कर दिया गया है, जो कि सबसे बड़ा नदी द्वीप है माजुली। ओके, आज के अंतिम प्रश्न को देखते हैं। पूछ रहा है निम्न में से किस राज्य में कार्डमम पहाड़ियाँ स्थित हैं? ऑप्शन ए है केरल और तमिलनाडु, पंजाब और राजस्थान, झारखंड और बिहार, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा। तो कार्डमम जिसे इलायची की पहाड़ियाँ भी कहते हैं, तो ये है आपका केरल और तमिलनाडु में। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। ओके, तो यही था आज का हमारा एक छोटा सा सेशन। आई होप कि ये सेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा और चीज़ों को समझने में, टीजीटी के एग्ज़ाम के पैटर्न को समझने में काफ़ी अब तक आपको समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चंस का टेंडेंसी किस प्रकार का है, किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कुछ क्वेश्चंस मॉडरेट लेवल के और कुछ क्वेश्चंस आपको टफ भी मिलेंगे और अधिकांशतः क्वेश्चन आपको ईजी मिलेगा। ठीक है, तो कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर हमारे Telegram channel से नहीं जुड़े हैं तो हमारे Telegram channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से जुड़ सकते हैं। या फिर अगर वहाँ से नहीं जुड़ पा रहे हैं तो टेलीग्राम में सर्च कीजिएगा J R F oblique NET oblique P G T geography, तो आ जाएगा चैनल, वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिएगा। जैसे ही 150 क्वेश्चंस ये कंप्लीट हो जाएगा, इस पीडीएफ को Telegram channel पे हम शेयर कर देंगे। ओके, तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।